नमस्कार, इस वक्त एक बड़ी खबर जो निकल कर आ रही मुंबई के विक्रोली इलाके से, जहां पर एक घर में शनिवार रात गैस सिलेंडर फटने से एक महिला गंभीर रूप से घायल हो गई। महिला का फिलवाड़ा राजावाड़ी अस्पताल में इलाज चल रहा है और अस्पताल प्रबंधन ने बताया कि उसकी हालत बेहद ज़्यादा गंभीर है। घटना यहां के सूर्या नगर इलाके में रहने वाली सुजाता कवले 30 साल की उम्र में, जी हां, वो घर में थी अपने, और यहां पर अचानक उसके घर का जो गैस सिलेंडर था उसमें ज़ोरदार धमाका हो गया। इस धमाके के बाद घर की दीवारें और अगल-बगल के घरों के छज्जों को भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ। और बता दें, इस घटना ने सुजाता को लगभग 80% जलाकर राख कर दिया और गहन चिकित्सा कक्ष में उसका इलाज चल रहा है और उम्मीद कम ही बताई जा रही है कि यहाँ से उसकी बचने की, क्योंकि 80% जलने के बाद बहुत ही रेयर चांस होता है कि कोई बच जाए। लेकिन यहाँ पर एक बार फिर से सिलेंडर ब्लास्ट ने लोगों के बीच जो है डर का माहौल पैदा कर दिया है। लगातार ऐसे हादसे बढ़ते जा रहे हैं, इसके पीछे क्या वजह है? क्या सिलेंडर की क्वालिटी में या फिर कोई लापरवाही हो रही है जिसकी वजह से ऐसे ब्लास्ट हो रहे हैं? इस पर सरकार को, प्रशासन को ध्यान देना होगा ताकि ऐसे हादसों से बचा जा सके। चैनल पर अगर आप नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Smart News India आपके लिए लेकर आता है देश दुनिया की तमाम बड़ी और महत्वपूर्ण खबरें सबसे पहले। जय हिंद दोस्तों, अपना ख्याल रखें और सावधानी बरतें।